हेलो दोस्तों, आज मैं अंडा और हरे मटर की एकदम नई रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसे इससे पहले ना आपने कभी बनाया होगा और ना ही कभी खाया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो मैंने इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे छः पीस अंडे लिए हैं और सारे अंडों को हम एक एक करके तोड़ लेंगे। तो सभी अंडों को मैंने यहाँ पर तोड़ लिया है। अब हम अंडों में कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ चम्मच नमक, हाफ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच काली मिर्च पाउडर और मैं ऐड कर रही हूँ हाफ़ चम्मच गरम मसाला। और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे दो हरी मिर्च। अगर आप मिर्च ज़्यादा नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पे एक ऐड कर देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ा सा हरा धनिया। और इन सभी चीज़ों को हम एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप अंडा एक बार ज़रूर बनाकर खाइएगा, इसका टेस्ट ना बहुत ज़बरदस्त आता है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम आगे की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक टिफ़िन बॉक्स लिया है स्टील का। तो अगर आपके पास इस तरह का ना हो तो आप इसे कटोरी में भी बना सकते हैं। तो मैंने टिफ़िन बॉक्स में सारे मिश्रण को डाल दिया है। तो उसमें क्या हो गया था ना, हमारा टिफ़िन बॉक्स पूरा भर गया था। तो पकाते वक्त टिफ़िन से बाहर चला आता अंडा, इसी की वजह से मैंने क्या किया, मिक्सचर को दो टिफ़िनों में इक्वली डिवाइड कर दिया है। फिर इन्हें पकाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कुकर लिया है और कुकर में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और एक टिफ़िन बॉक्स को मैंने कुकर में डालकर इसे मैं इसका ढक्कन बंद कर दूँगी और दो सीटी लगने तक मैं एकदम अच्छे से पकने दूँगी मीडियम फ्लेम पर। और दूसरी तरफ मैंने एक टिफ़िन को कढ़ाई में हल्का सा पानी डालकर इसे पकने के लिए रख दिया है। तो देखिए हमारे टिफ़िन का ढक्कन खुल गया था क्योंकि अंडा एकदम फूल कर ऊपर तक आ गया था। तो देख रहे हैं अंडे हमारे कितने अच्छे से पक गए हैं। हम अंडे को एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारे अंडे अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो अंडे हमारे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। अब हम क्या करेंगे, अंडे को टिफ़िन के बॉक्स से निकाल लेंगे। तो देखिए ये इजीली निकल जाएगा। और एक चीज़, मैंने अंडा को डालते वक्त ना टिफ़िन बॉक्स में थोड़ा सा तेल भी लगा दिया था, जिससे हमारे अंडे क्या हो, चिपके नहीं। तो आप भी इस तरह से ज़रूर कीजिएगा। तो अंडा हमारे एकदम अच्छे से निकल गया है। अब मैं इसे पीसेस में काट लूँगी। तो मैं इसे छोटे-छोटे पनीर के जैसे पीसेस में मैं इसे काट लूँगी, जैसे ये देखने में लगेगा कि एकदम पनीर है और एकदम बहुत ही ये सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। आप इस तरह से अंडा बनाओगे ना तो आपके अंडे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो मैं आपको इसका फ्लफीनेस दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट बने हुए हैं, एकदम फ्लफी फ्लफी। तो मैं क्या करूँगी, दूसरे टिफ़िन बॉक्स से भी अंडे को मैं बाहर निकाल लूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए मैंने सभी अंडों को ऐसे पीसेस में काट लिया है और सभी अंडे बहुत ही अच्छे से बन गए हैं, रेडी हैं। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो मैंने फिर से यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ा दिया है और उसमें मैंने इसमें ऐड कर दिया है दो चम्मच सरसों तेल और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे फ़ोरन के लिए हाफ लाल मिर्च का टुकड़ा और एक चम्मच ज़ीरा। और जैसे ही ये चटक जाएंगे इसी में हम ऐड कर देंगे दो स्लाइस्ड किए हुए प्याज और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च। हरी मिर्च ऑप्शनल है बट इसे डालने से ना इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो हम अच्छे से प्याज को पका लेंगे, हमें ज़्यादा कुछ पकाना नहीं है इसमें। जब प्याज हमारा नरम हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और दोनों ही चीज़ों को हम एकदम अच्छे से पकाएंगे। इनका कच्चापन हमें दूर कर लेना। जैसे ही हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच काले मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर। सभी मसालों को हम अच्छे से दो मिनट के लिए भूनेंगे। मसालों को एकदम अच्छे से हमें भूनना है। तो देखिए मसालों का कलर कितना ज़बरदस्त आया है। तो इसी समय हम इसमें ऐड कर देंगे दो टमाटर लंबे लंबे स्लाइस करके और टमाटर जाते ही हम इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार और मसालों को फिर से हम अच्छे से पकाएंगे। तो मसाले हमारे जल ना जाए इसके लिए मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ बस दो चम्मच के करीबन पानी और फिर अच्छे से हम मसालों को भूनेंगे। तो हमारे मसाले एकदम अच्छे से भून गए हैं। देखिए टमाटर एकदम अच्छे से गल गए हैं और मसालों से तेल भी सेपरेट होने लगा है। तो इसी समय हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप हरे मटर। ये एकदम फ्रेश हरा मटर है। इस तरह से आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको स्वाद इसका बहुत बढ़िया लगेगा। तो मटर को भी हम एकदम अच्छे से पकने देंगे पाँच मिनट के लिए। तो देखिए तेल आपको दिख रहा होगा एकदम सेपरेट हो गया। तो मसाले हमारे बहुत अच्छे से भून गए हैं और मटर भी मसालों के साथ अच्छे से पक गया है। तो मटर को और भी अच्छे से पकाने के लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक कप पानी और अब हम मटर को एकदम अच्छे से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए मटर भी हमारे अच्छे से पक गए हैं यहाँ पर और मसालों का रंग भी बहुत अच्छा से चेंज हो गया है। तो इसी समय हम ऐड कर देंगे हमने जो अंडों को काट के रखा है पीसेस पे, उसे हम सभी को इसमें ऐड कर देंगे और एकदम अच्छे से मसालों के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से हम इसे क्या करेंगे, मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए अंडों को अच्छे से मसालों के साथ पकने देंगे, जिससे मसालों का जितना भी फ्लेवर हो ना अंडे में अच्छे से चला जाए। ऐसे भी हमारे अंडे जो हैं वो बहुत ही फ्लेवरफुल है, तो अगर आप इसे इस तरह से भी खाते ना तो बहुत ही मज़ा आता है, बट मसालों के साथ इसका स्वाद और भी बेहतर हो जाता है।
तो देखिए, मसालों के साथ हम अंडों को अच्छे से पका लेंगे पाँच मिनट के लिए और बीच बीच में इसे चला दीजिएगा जिससे मसाले हमारे नीचे चिपके नहीं। तो हमारे अंडे एकदम अच्छे से रेडी हो गए हैं। तो मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और थोड़ा सा हरा धनिया इसमें मैंने डाल दिया है और सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है। तो लीजिए, हमारा anda matar masala बनकर एकदम तैयार है। कितना ज़बरदस्त दिख रहा है ना। तो आप इसे ना इसी तरह स्टार्टर के जैसे भी खा सकते हैं और रोटी और पराठे के साथ भी आप इसे सर्व करें। ये खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है रोटी और पराठों के साथ। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। है ना कुछ हटके रेसिपी? तो रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली में इस वीडियो को शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर से दबा दीजिएगा जिससे आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मैं कोशिश करूँगी कि आपके लिए यूं ही नए नए रेसिपीज़ आपके साथ मैं शेयर करूँ। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।